तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस और दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए KGF Chapter 2 को आज 21 दिन पूरे हो चुके हैं और इन 21 दिनों में दोस्तों इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कुछ नए ऐसे रिकॉर्ड्स बना दिए हैं जो कि आज तक ना ही बाहुबली बना पाई थी और ना ही दोस्तों इंडियन सिनेमा की किसी फिल्म ने बनाए हो। और आज दोस्तों KGF Chapter 2 अपने इक्कीसवें दिन भी जिस तरह से इंडियन बॉक्स ऑफिस पर शानदार कमाई कर रही है, दोस्तों इस फिल्म का जो लाइफ टाइम कलेक्शन है वो काफी ज्यादा होने वाला है और ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते भी रुकने वाली नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KGF Chapter 2 के 21 दिनों के इंडिया और world wide box office collections के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी rocking star Yash, superstar Sanjay Dutt के डाहट फैंस हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों बताते चले आपको कि Prasanth Neel के डायरेक्शन में बनने वाली action thriller film KGF Chapter 2, जिसे कि 100 करोड़ रुपए के बजट से बनाया गया है, इस फिल्म ने दोस्तों अपने पहले दिन तो हिस्टोरिक ओपनिंग ली थी। अपने पहले हफ्ते में दोस्तों ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर साढ़े सात सौ करोड़ रुपए की कमाई करने में कामयाब रही। साथ ही साथ दोस्तों हिंदी बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म इंडियन सिनेमा की अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई। अपने पहले ही हफ्ते में दोस्तों इस फिल्म ने हिंदी में 270 करोड़ रुपए कमाए, जो कि दोस्तों बाहुबली 2 के कलेक्शन से कहीं ज्यादा बड़ा कलेक्शन था। ऑडियंस की तरफ से दोस्तों इस फिल्म को आउटस्टैंडिंग रिव्यूज मिले, क्रिटिक्स ने भी काफी अच्छी रेटिंग्स दी और यही वजह रही दोस्तों कि इस फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते भी दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर काफी शानदार कमाई की। बताते चले दोस्तों आपको कि KGF Chapter 2 Kannada cinema की पहली ऐसी फिल्म बनी जिसने कि ओवरसीज में भी अपने पहले ही हफ्ते में 150 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर लिया था। अगर बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के सेकंड वीक की, तो अपने सेकंड वीक में दोस्तों ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर नौ सौ सत्तानवे करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी थी, जिसमें दोस्तों हिंदी से इस फिल्म का जो कलेक्शन था वो 400 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुका था। ओवरसीज में इस फिल्म का जो कलेक्शन था वो 170 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुका था। साथ ही साथ दोस्तों तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा को मिलाकर इस फिल्म का जो टोटल है वो नौ सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का हो चुका था। ये इस फिल्म का दोस्तों तीसरा हफ्ता चल रहा है और इस हफ्ते भी इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी शानदार रिव्यूज मिल रहे हैं। दोस्तों बताते चले आपको कि अपने शुरुआती 3 दिनों में इस वीकेंड में भी इस फिल्म ने 60 करोड़ रुपए तक की कमाई की है, जो कि एक तरह से आउटस्टैंडिंग कलेक्शन है। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म ने थर्ड वीकेंड के मामले में RRR को भी पीछे छोड़ दिया है। और अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म के वीकडेज के कलेक्शंस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म ने जहां अपने 19वें दिन लगभग 13 करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी, तो वहीं दोस्तों अपने 20वें दिन के इस फिल्म के जो कलेक्शन है उसमें काफी शानदार ग्रोथ देखने को मिली है। इस फिल्म को दोस्तों ईद का मौका मिला है और इस फिल्म ने दोस्तों इस मौके का फायदा उठाते हुए इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां 18 करोड़ रुपए कमाए हैं, वहीं दोस्तों ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने लगभग 3 करोड़ रुपए कमाए हैं। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म का जो 20वें दिन का कलेक्शन है वो इंडियन और world wide बॉक्स ऑफिस पर 21 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुका था, जो कि एक तरह से हिस्टोरिकल कलेक्शन है। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर अपने शुरुआती 20 दिनों में एक हजार नब्बे करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी थी। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म के रिकॉर्ड्स की, तो दोस्तों ये फिल्म इंडियन सिनेमा की पहली फिल्म बनी है जिसने कि इंडिया की चार बड़ी भाषाओं में 100 करोड़ रुपए के आंकड़े को आसानी से पार कर दिया हो, जिसमें दोस्तों हिंदी में यह फिल्म साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करने वाली है। तमिल में दोस्तों ये फिल्म 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने वाली कन्नड़ सिनेमा की पहली फिल्म बनी है। तेलुगु में भी दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो 100 करोड़ रुपए के आंकड़े को पहले ही पार कर चुके थे। साथ ही साथ दोस्तों कर्नाटक बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म के जो शेयर है वो ही 100 करोड़ के आंकड़े को पार कर चुके हैं और ये फिल्म कर्नाटक बॉक्स ऑफिस पर भी इंडियन सिनेमा की पहली फिल्म बनी है जिसने कि 100 करोड़ शेयर पार किए हो। ऐसे में दोस्तों बाहुबली 2 भी इतने बड़े रिकॉर्ड्स नहीं बना पाई जो कि KGF chapter 2 Indian box office पर बनाती हुई नजर आ रही है। और अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर अब इस फिल्म के 21वें दिन यानी कि आज के कलेक्शंस के बारे में, तो आज का दोस्तों इस फिल्म का जो एडवांस कलेक्शन है वो इंडियन बॉक्स ऑफिस पर टोटल दो करोड़ साठ लाख रुपए का हो चुका है। World wide बॉक्स ऑफिस पर भी दोस्तों इस फिल्म की जो एडवांस है वो आज 30 लाख रुपए की हो चुकी है, यानी कि दोस्तों ये फिल्म टोटल दो करोड़ नब्बे लाख रुपए की टोटल एडवांस आज ले चुकी है। मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी दोस्तों आज इस फिल्म की 12 से 18% की है। आफ्टरनून इवनिंग में इस फिल्म की जो ऑक्यूपेंसी है उसमें थोड़ी ग्रोथ देखी जा रही है, यानी कि दोस्तों ये फिल्म आज अपने 21वें दिन भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तो जहां 6 करोड़ रुपए तक की कमाई कर रही है, तो वहीं दोस्तों world wide बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन लगभग साढ़े सात करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करता हुआ नजर आ रहा है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का टोटल एक हजार संतानवे करोड़ रुपए के आंकड़े को आज पार कर चुका होगा और यह फिल्म इंडियन सिनेमा की 3 हफ्तों में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली दूसरी फिल्म बन चुकी होगी और ट्रिपल आर के रिकॉर्ड्स को भी तोड़ चुकी होगी। इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस को देखते हुए दोस्तों लग रहा है कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस और दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 1200 करोड़ रुपए के आंकड़े को तो आसानी से टच कर देगी और हिंदी में भी इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो 400 करोड़ रुपए के आंकड़े को इस हफ्ते ही पार कर चुके होंगे। आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और क्या लगता है दोस्तों हॉलीवुड की बिग फिल्म डॉक्टर स्ट्रेंज इस फिल्म को रोक पाएगी या नहीं, हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।